नमस्कार दोस्तों मैं वीनु जैस्वाल मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है तो आज बनाएंगे सर्दियों की खाश डिस हर्दी लजिस पालक पनीर तो रेशीपी शुरू करते हैं तो मैंने 500 ग्राम पालक लिया इसे तोड़ करके हमें इस तरह धूल करके ले मैं दो जी लिया लिया मैंने 45 और 1 छममा महिंच और और 7-9 लैसन पनीर पनीर लिया मैंने आपने ELinis काटेंगे अपने मं चाह में सेट में आपनी उबालेंगे बरतं में और इसमें डाल देंगे हम यूब nya अपने अध्रक हरी मिल्ज और लहसोन और इसमें डाल देंगे हम अब पालक के पतियां इसे हम ब्लांच करेंगे देखिए सारे पालक के पतियों को डाल दिया है मैंने और यह डूब गई है अच्छी तरह से गरम पानी में और इन्हें रखना हमें तीन मिनेट इन्हें ओवरकुक नहीं करना है वरना यह काल में इसे मैं डाल दोंगी ताकि यह ओवर कुक ना हो और इनका कुकिंग प्रोसेस यहीं रुख जाए तो इस तरह से डालने से यह पत्तियां बिल्कुल हरी रहती है और पालक पनीर का कलर हमारा बहुत यह अच्छा आता है तो इस तरह सारे पत्तियों को निकाल के में बरफ के पालक को यह बहुत ही अच्छा कलर आया है और हमारे पालक बहुत ही फ्लेवर फुल भी हो गया क्योंकि इसमें लहसुन अद्रवक और हरी मिर्स भी पिस गई है साथ में ही तो चलिए प्रोसेस सुरू करते हैं पालक पनीर बनाने का तो तेल मैंने कड़ाई में गरम कर लिय अब कोई भी कुकिंग ओल ले सकती है और तेज पत्ते डालकर तीन मीडियम प्याज में पारी कटे हुए इसमें भूनोंगी जब तक की तेल गुलाबी ना हो जाए तेज पत्ते हम निकाल देंगे क्योंकि तेल में इनका स्वाद भीन चुका है और अब इसे हम प्याज कभ जन्यदक पत्त साथ निया आधा चम्माश वलडी और मिर्च अफस्त क्या दाले क्योंकि हमने इसमें हरी स्चान स्वाद डाला तो मिर्च को आप सौट सवस्द्राव anecd कर के मसालों पौह मचे तो हम अच्छी तर команд कर शल्क मियाने। अच्छी जलते नहींErिं और धीमी आज अच्छी तरह से भून गए हैं और इसमें अब हम डाल देंगे यह घर का बना हुआ गरम मसाला जो मेरी रेसीपी है और मेरे चैनल पर भी यह रिसीपी है माई भटन में इसका लिंक दे दूंगी और थोड़ा सा पानी डाल करके इसे भी हम अच्छी तरह से भूनेंगे मसाले जितनी अच्छी तरह से भूहनते हैं तो सबजी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है दिमी आज पे मसालेओ हो बूने इस तरह से और ढाल देंगे अ थोड़ी सी कसूरी में च्छी और इसे भी भूनेंगे इससे पालक पनीर का टेस्ट बहुत यह जरूर भी बहूत अच् मारे फट गये तो इसका मतलब मसाले बहुरत ही तरह से फुन गये हैं EU समय हम डाल देंगे अपने यह पालक में तो यह देखिए पालक में चलीक करेंगे इस तरह से और इसमें उबालाने का इंतजार करेंगे, तो देखिए पालक में उबाला चुका है, और अब डाल देंगे पनीर के टुकडों को, आप चाहे तो पनीर के टुकडे फ्राई करके भी डाल सकती हैं, और अपनी इच्छा के नुसार कम्या जादा भी डाल सकते हैं, तो इस तरह है ये देखिए बटर्ण करेंगे और गर्म पालड पर और बहुती टिस्टी बने रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिये गा mapped आपने इस आपने फैमटेट के साथ मेरी और वीडियोजीओ कर चूर backbone करीएग गरße और मेरे वीडियो को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए बेल आइकन ज़रूर दबाईए इसे मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है और अपने कमेंट्स भी बताइएगा मुझे कि आपको ये प्रेसिपी कैसी लगी तो आप मेरे वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद